तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं instagram के एक नए Feature के बारे में, या बोल सकते हैं Latest Update के बारे में। दोस्तों instagram का एक Latest Update आया था जो कि बीटा वर्जन पे, उस पर एक नया Feature को ऐड किया गया है। दोस्तों जो ये नया Feature है Instagram Reel से रिलेटेड है। दोस्तों आपको पता होगा टिकटॉक बंद होने के बाद रील्स में लोग ज़्यादा क्रेजेस आ रहे हैं, तो उसमें अप टू डेट instagram बार बार अपडेट करके नए नए Feature को जोड़ते जा रहा है। दोस्तों एक और नया Feature को उसमें ऐड किया गया है जिसका नाम है Video layout. दोस्तों ये Video layout Feature क्या है, कहाँ ये Feature आपको मिलने वाला है, कैसे आप इस Feature को यूज़ करेंगे, एक एक चीज़ बताऊंगा दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको जाना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में या अपने आई स्टोर में, आपको instagram ऐप को कर लेना है अपडेट। आप उसको अपडेट नहीं करेंगे तो आपको Latest Feature नहीं मिलेगा। दोस्तों सबसे पहले आपको कर लेना है उसको अपडेट। अपडेट करने के बाद उसको जैसे ही ओपन करेंगे तो ये मैं आ गया अपनी प्रोफाइल वाली सेक्शन में। यहाँ पर आपको करना क्या है, ये ऊपर प्लस वाला आइकन दिख रहा है, यहाँ से जा सकते हैं या आपको स्टार्टिंग में आपको वहाँ से भी उसको जा सकते हैं। यहाँ पर जाने के बाद आपको जाना है रील वाले ऑप्शन पर, आपको दिख रहा होगा। यहाँ जाना है आपको रील वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप रील वाले ऑप्शन पे आएंगे तो आपको ऐसा इंटरफेस दिखने वाला है, तो आपको ऐसा layout यहाँ पर मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे, इसको नीचे की तरफ करेंगे तो आपको एक नया ऑप्शन मिल रहा होगा जिसका नाम है Video layout. आप देखेंगे टच अप के ऊपर नीचे और ये टाइमर के ऊपर आपको दिख रहा होगा Video layout का ऑप्शन। दोस्तों ये Video layout का ऑप्शन क्या है, तो उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको देखेंगे यहाँ टू स्क्रीन मिल रही है, एक तरफ आप लाइट हो रहा है और एक तरफ से ब्लैंक हो रहा है। अब इसको मैं आपको यूज़ करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ से मैं अपना कर लेता हूँ पहले तो कैमरा चेंज। तो आप देखेंगे मान लो मैं यहाँ पर ये वीडियो को रिकॉर्ड कर लेता हूँ। अब ये वीडियो मेरी यहाँ पर रिकॉर्ड हो रही है, बोल सकते हैं एक पार्ट मैं यहाँ से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। रिकॉर्ड करने के बाद मैं इसको ओके करता हूँ। ये अब सेकंड पार्ट पे चला गया। आप देखेंगे अब सेकंड तरफ से वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, जिसको मैं अब पीछे बैक कैमरे से रिकॉर्ड कर लेता हूँ। तो ये यहाँ पर ये रिकॉर्ड होना चालू हो गया। आप देख सकते हैं ये रिकॉर्ड हो गया है। तो अब ये दो वीडियो इकट्ठी पोस्ट कर सकते हैं। आप ये देख रहे हैं दो वीडियो इकट्ठी हो चुकी हैं और आप इनको पोस्ट करेंगे तो दो वीडियो इकट्ठी पोस्ट हो जाएंगी। आप चाहें तो अपनी गैलरी से भी वीडियोस को डाल सकते हैं या चाहें तो सेम टाइम पे भी आप शूट कर सकते हैं दोनों वीडियो को इकट्ठे। तो आप देखेंगे जैसे मैं इसको आगे की तरफ करूँगा तो दो वीडियो ये प्ले होना चालू हो गई हैं। आप देख सकते हैं दोनों यहाँ कंटिन्यू प्ले हो रही हैं। और अगर आप चाहते हैं कि वीडियो आप अपने हैंड से डालना चाहते हैं या अपने पास जो आपकी पुरानी वीडियो वो डालना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ जाना है Video layout वाले ऑप्शन पे। यहाँ जाने के बाद आपको नीचे प्लस का आइकन दिख रहा है, इस प्लस वाले पे जाना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये वीडियो वाले पेज पे ले जाएगा। आपको सिंपली करना क्या है, उस पेज पे वहाँ पर क्लिक करना है। एक वीडियो यहाँ पर आपको दिख रही होगी, आपको यहाँ पर राइट पे क्लिक कर देना है। तो ये वीडियो ऑटोमेटिक शूट होती रहेगी और वहाँ प्ले जितनी आप चाहेंगे उतनी वहाँ तक वीडियो ले लेगा। उसके बाद वो स्टॉप हो जाएगा। आपको जैसे मान लीजिए यहाँ तक की वीडियो लेनी है, कहाँ तक लेनी है, आपको इसको ओके कर देना है। उसके बाद वो सेकंड पेज पे ले जाएगा आपको सेकंड उसकी तरफ layout पे, और यहाँ पर भी आपको वीडियो को पोस्ट करना है।
तो ये वीडियो ऐसे वर्क हो जाएगी, दोनों तरफ आप वीडियो डाल पाएंगे। तो अभी पे एक पुरानी वाली वीडियो ले ली है तो मैं दोनों डाल के दिखा देता हूँ आपको। इसको बैक करके यहाँ से डिलीट करा और इसको भी यहाँ से डिलीट करा, इसको यहाँ से ऑप्शन को बंद करके दोबारा लेता हूँ। ये Video layout पे गए, यहाँ पर गए, ये वीडियो को मैंने लिया, यहाँ पर ये वीडियो आप देख सकते हैं यहाँ पर हो गई और एक दूसरी वीडियो भी ले ली। ये दोनों वीडियो आप देख सकते हैं दोनों कंटिन्यू आ गई हैं। दोनों कंटिन्यू आने के बाद आपको यहाँ पर ऐसे क्लिक करके रखना है तो आप देखेंगे दोनों वीडियो आपकी प्रोसेसिंग पे हो जाएगी। और जब भी आप पोस्ट करेंगे इस, इस वीडियो को तो दोनों वीडियो कंटिन्यू पे ही जाएंगी, आपकी इकट्ठे ही पोस्ट हो जाएंगी। ये वीडियो के लेंथ के हिसाब से टाइम लेता है, आप देख रहे हैं टाइम ले रहा है, थोड़ी सी प्रोसेसिंग पे टाइम लेगा। और इसमें आपको और नए ऑप्शन मिलने वाले हैं Video layout के। आप इसके जो साइज़ है वो मतलब इसका जो देखने का व्यू है, स्टाइल चेंज कर सकते हैं। तो ये प्रोसेसिंग हो जाए तो मैं आपको वो भी दिखा दूंगा। तो आप देख सकते हैं क्लिप एडिट हो गई है। अब जैसे ही आप इसको आगे की तरफ ले जाएंगे तो दोनों वीडियो आपको देखेंगे। अगर आप पोस्ट करेंगे तो दोनों वीडियो कंटिन्यू में पोस्ट हो जाएंगी। आप यहाँ पर म्यूज़िक लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से म्यूज़िक ऐड कर पाएंगे, जैसा कि आपको पता ही होगा कैसे म्यूज़िक ऐड करते हैं। तो मैं इसको फ़िलहाल इसको डाल देता हूँ ड्राफ्ट में, तो सेव इज़ ड्राफ्ट. तो पहला फीचर तो ये हो गया। दूसरे के लिए आपको वापस यहीं जाना है, उसी के अंदर ही जाना है, रील में जाना है। रील में जाने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है Video layout का। आप देखेंगे यहाँ पर Video layout का ऑप्शन मिल रहा है, आपको उस पर वापस क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे नीचे की तरफ आपको ये अलग से ऑप्शन दिख रहा है। जब Video layout पर क्लिक करा, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ तीन layout मिल रहा है। पहला layout तो अपन ने ये वाला चला के देख ही लिया है कैसा है। उसके बाद अगर आप दूसरे layout पर जाएंगे तो आपको ऐसी स्क्रीन मिल जाएगी। अब यहाँ क्लिक करेंगे तो वो डबल स्क्रीन ऑटोमेटिक ले लेगा। और यहाँ पर जाएंगे आप तीन पे तो तीन स्क्रीन आप वहाँ पर ले सकते हैं। इसको बैक करिए, बैक करने के बाद वापस जाना है रील पे, यहाँ जाना है रील पे। रील पे जाने के बाद आपको जाना है Video layout वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर आप देखेंगे आ गया है। आप जैसे यहाँ पर आएंगे आप उसका layout चेंज करेंगे तो आप देख रहे हैं layout अप डाउन भी हो गया है। और यहाँ पर जाएंगे तो आपको तीन मैक्सिमम तीन वीडियो भी डाल सकते हैं। अब तीन के लिए वापस आपको ये ऐसा चूज़ करना है, यहाँ क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कोई सी भी वीडियो को चूज़ करना है। उसके बाद सेकंड पे जाना है, सेकंड वीडियो जो भी आपको उठानी है उस पर चूज़ करना है। फिर थर्ड पे जाना है, थर्ड वीडियो जो उठानी है आपको थर्ड पे क्लिक करना है। और आप देखेंगे तीनों वीडियो कंटिन्यू हो गया और आपको सिर्फ प्लस पे आइकन पे क्लिक कर देना है। तो तीनों पोस्ट आपके तीनों वीडियो एक ही बार में आपकी पोस्ट हो जाएंगी, जैसा कि मैंने बताया। यही ऑप्शन आप, आप उसने उस पर भी यूज़ कर सकते हैं, अपने स्टोरी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और स्टोरी पे भी आप ऑप्शन आपको मिल रहा होगा। आप देखेंगे यहाँ पर स्टोरी पे भी ऑप्शन अभी आ रहा था बट अभी आ नहीं रहा, अभी जस्ट मैंने देखा था थोड़ी देर पहले।
तो अभी आ नहीं रहा है, अभी आ रहा था पहले। तो आपको ये ऑप्शन जो मिलने वाला है ये आपको रील्स में मिल जाएगा दोस्तों। लेटेस्ट ऑप्शन था जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद है मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर दोस्तों अगर आपको रियल में मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों प्लीज़ मुझे Comment करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है दोस्तों। और या फिर मुझसे कुछ सजेशन देने जाते हो तो मुझे Comment करके ज़रूर बताएं दोस्तों। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और मुझे instagram और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।